एक एयरपोर्ट पर कड़े बंदोबस्त के बावजूद भी नशीली पदार्थों की तस्करी हो रही थी। तब पुलिस ने जांच के लिए जासूस मेहुल को बुलाया। मेहुल ने अपनी खोजबीन और जांच से उन चार दिनों का पता लगा लिया जिस दिन तस्करी हुई थी। पहला दिन 24 जनवरी, दूसरा दिन 12 अप्रैल, तीसरा दिन 30 जून, चौथा दिन 12 अगस्त। क्या आप इस फुटेज से अपराधी का पता लगा सकते हैं? आप चाहें तो वीडियो को बैक करके दोबारा फुटेज देख सकते हैं। इसका सही जवाब है सी, क्योंकि गर्भवती महिला जनवरी से लेकर अगस्त तक एक समान दिख रही थी। इसका मतलब वह अपने पेट पर नशीली पदार्थ छुपाकर उसकी तस्करी कर रही थी। अगला सवाल है, एक गुफा के दो रखवाले, दोनों लंबे दोनों काले। सही जवाब है मूछें। अगला सवाल है, दुनिया भर की करता सैर, धरती पर न रखता पैर, दिन में सोता रात में जगता, रात अंधेरी मेरे बगैर। इसका सही जवाब है चांद। सैम एक छोटा बच्चा था जिसका अपहरण कर लिया गया था। वह किसी तरह अपने किडनैपर से छूटकर घर वापस आ गया, लेकिन वह बहुत डरा हुआ था और अपनी किडनैपिंग के बारे में किसी से कुछ नहीं कह पा रहा था। सैम की मां ने जानकारी निकालने के लिए जासूस मेहुल को बुलाया। जासूस मेहुल सैम से जानकारी निकालने की कोशिश कर रहा था, पर सैम एकदम चुपचाप था। वह कुछ कहने की स्थिति में नहीं था। तब सैम ने किडनैपिंग के दौरान अपनी बनाई हुई एक तस्वीर जासूस मेहुल को दी। मेहुल ने चित्र को गौर से देखा और तीन लोगों पर शक जताया। पहला, घर की नौकरानी। मैं तो सब्जी लेने बाहर बाजार में गई थी। दूसरा, पेंटर।
मैं तो पिछले कमरे में पुताई कर रहा था।
तीसरा, गार्ड।
मैं तो गेट के बाहर खड़ा था।
क्या आप इन तीनों में से अपराधी की पहचान कर सकते हैं?
सही जवाब है पेंटर। पेंटर के कपड़ों पर उसी रंग के धब्बे थे जिस रंग से सैम ने चित्र बनाया था। अगला सवाल है, आपको ढूंढने हैं पांच अंतर पंद्रह सेकंड के अंदर।